राजस्थान के झुंझुनू जिले में एक स्कूल में कार्यरत क्लर्क के आत्महत्या करने का मामला सामने आया है। मामला इसलिए महत्वपूर्ण है कि इसी स्कूल के एक अध्यापक को कुछ लड़कों के साथ कुकर्म के मामले में पोक्सो एक्ट में करीब एक पखवाड़े पूर्व ही गिरफ्तार किया गया था। झुंझुनू जिले के इस स्कूल में एक पखवाड़े के भीतर सामने आई इस तरह की वारदात ने प्रशासन को सोचने पर मजबूर कर दिया है। वहां पर एक शिक्षक रविंद्र सिंह दो बच्चों के साथ कुकर्म के मामले में पोक्सो एक्ट में गिरफ्तार हुआ था। परिजनों का यह भी कहना था कि कई और भी बच्चों के साथ इस तरह की वारदात हुई है। इसके बाद इस लिपिक द्वारा आत्महत्या करने के मामले ने भी कई सारी शंकाओं को जन्म दिया है। प्रशासन इन सभी मामलों की जांच कर रहा है। झुंझुनू के सरकारी आवासीय स्कूल में 12 बच्चों के साथ कुकर्म की घटना की बात सामने आई थी। स्कूल में लेखा और लिपिक के पद पर कार्यरत कमलेश झाझड़िया ने फांसी लगाकर आत्महत्या की है। इससे पहले दर्ज कुकर्म के मामले में बाल संरक्षण आयोग के दौरे के तुरंत बाद यह कल देर शाम की घटना है और इसमें मृतक ने एक तीन पेज का सुसाइड नोट भी लिखा है, जिसमें आत्महत्या के लिए स्कूल के प्राचार्य कर्नल अभिलाष सिंह सेंगर, लिपिक राजेश गोदारा को भी जिम्मेदार बताया है। मृतक कमलेश स्कूल परिसर से करीब तीन किलोमीटर दूर हांसलसर गांव का रहने वाला है। मृतक ने सुसाइड नोट में लिखा कि प्राचार्य कर्नल अभिलाष सिंह सेंगर और लिपिक राजेश गोदारा उसे शारीरिक व मानसिक रूप से परेशान करते थे। पुलिस को सूचना मिलने के बाद एसपी गौरव यादव और अन्य अधिकारी भी मौका मुआयना करने पहुंचे।
एक जो जो कर्मचारी है उसने जो फांसी लगा ली है, आप तुरंत आए। इस सूचना पर मैं और सीओ साहब सिटी जो तुरंत मौके पर गए थे, तो वहाँ इनका जो कर्मचारी था वो अपने खुद के निवास स्थान पर जो अपने पंखे से फंदा लगा कर के नाम वो लटका हुआ था, जिसको जिसका घटना स्थल का निरीक्षण कर उसको क्या नाम उतारा गया और जो वारिसान भी वहीं मौजूद थे, स्कूल का स्टाफ प्रिंसिपल भी वहीं मौजूद थे, जिनकी उपस्थिति में जो रिपोर्ट क्या नाम वो ली गई और इसके मृतक के भाई से रिपोर्ट लेकर जो 306 आईपीसी में मुकदमा दर्ज किया गया है और बॉडी को रात को बीडी के या मोर्चे रूम में रखवाई गई थी। अब उसका बोर्ड से पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है। स्कूल के प्रिंसिपल है और सिंगर है ए एस सिंगर और राजेश गोदारा जी के नाम, दो व्यक्तियों के नाम एफ I lodge हुई है, जिनसे अनुसंधान किया जा रहा है। एक सुसाइड के तीन पन्ने मतलब जो मिले हैं, जिनको जब्त किया गया है, जिन पर अनुसंधान किया जाएगा।